नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे human psychology के बारे में, जो हमारे बिहेवियर, थॉट्स और फीलिंग्स को समझने की एक कमाल की चाबी है। human psychology हमें ये समझने में मदद करती है कि कैसे हमारे एक्सपीरियंस हमारे थॉट्स और फीलिंग्स को शेप देते हैं। ये हमें यह भी सिखाती है कि कैसे पॉजिटिव थिंकिंग और फीलिंग्स हमारे फिजिकल और मेंटल हेल्थ पर अच्छा असर डाल सकती हैं। चैनल पर हो तो अभी सब्सक्राइब करो।
नंबर वन, जो लोग सबसे ज्यादा ट्रैवल करते हैं वो उतना ही हेल्थी रहता है जितना एक योगा पर्सन रहता है। नंबर टू, अगर दो लोगों के बीच सात साल से या उससे ज्यादा की दोस्ती है, उनकी दोस्ती कभी टूटती नहीं। नंबर थ्री, सोचिए आपके प्लान ए और प्लान बी है तो प्लान ए के अनसक्सेस होने के 70% चांस होंगे, और यदि आपके पास सिर्फ प्लान ए है तो 99% चांस होंगे कि आपको सक्सेस मिल जाएगी।
नंबर फोर, जो लोग लिखते टाइम अपने शब्दों को एक दूसरे के बहुत पास लिखते हैं, उन्हें अपने आसपास लोगों का होना अच्छा लगता है और ऐसे लोग अकेले रहना पसंद नहीं करते हैं। उन्हें लोगों का ग्रुप ज्यादा पसंद होता है। नंबर फाइव, जब आप अपना लक्ष्य, गोल दूसरों को बताते हैं तो आपकी उसे पाने की संभावना कम हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप अवचेतन रूप से बिना सोचे समझे उस लक्ष्य को पाने की प्रेरणा, मोटिवेशन खो देते हैं। नंबर सिक्स, एक रिसर्च में देखा गया कि जब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं तो हमें यह समझ नहीं आता कि कौन सा चुने। जैसे अगर आपको एक ही चीज के दस ऑप्शंस दे दिए जाएं तो आप उलझ जाओगे और सही चुनाव करना मुश्किल हो जाएगा, और फिर जो भी चुनोगे उसमें भी पूरी तरह खुश नहीं हो पाओगे, क्योंकि दिमाग में ये चलता रहेगा कि शायद दूसरा ऑप्शन बेहतर होता। नंबर सेवन, मान लीजिए कि नब्बे स्टूडेंट्स के एक ग्रुप को दो हिस्सों में बांटा गया। पहले ग्रुप के छात्रों को तीन दिनों तक रोज अपने लाइफ के किसी बहुत अच्छे एक्सपीरियंस के बारे में लिखने के लिए कहा गया। दूसरे ग्रुप के स्टूडेंट्स को किसी नॉर्मल विषय पर लिखने के लिए कहा गया, जैसे कि उन्होंने दिन में क्या किया। तीन महीने बाद वैज्ञानिकों ने इन सभी स्टूडेंट्स की सेहत का हेल्थ असेसमेंट किया तो उन्होंने पाया कि जिन स्टूडेंट्स ने अच्छे एक्सपीरियंस के बारे में लिखा था वे कम बीमार पड़े, यानी उनकी सेहत बेहतर रही। इसके विपरीत जिन स्टूडेंट्स ने नॉर्मल विषयों पर लिखा वे ज्यादा बीमार पड़े। इससे यह समझ आता है कि पॉजिटिविटी के बारे में सोचने और लिखने से हमारी मेंटालिटी और फिजिकल फिटनेस पर अच्छा असर पड़ सकता है। Number eight, mere exposure effect, जिसमें हम किसी चीज को बार बार देखते या सुनते हैं तो वो चीज हमें आने लगती है या मजेदार लगने लगती है। और ये काम कैसे करता है, एग्जाम्पल लिए, अगर आप एक नया गाना बार बार सुनते हैं तो धीरे धीरे वह गाना आपको पसंद आने लगता है, भले ही पहले आपको उतना अच्छा ना लगा हो। psychology में इसे इस तरह देखा गया है कि हमारा दिमाग उन चीज़ों को ज़्यादा पसंद करने लगता है जिन्हें हम बार बार देखते या सुनते हैं, क्योंकि वे चीज़ें हमें फैमिलियर और सेफ लगती हैं।
Number nine, the social proof principle, following the crowd. इसमें हम देखते हैं कि दूसरे लोग क्या कर रहे हैं और उसी के अनुसार हम भी वही करने लगते हैं। एग्जाम्पल के लिए psychology में कहे तो अगर आप किसी नए रेस्टोरेंट में जाते हैं और देखते हैं कि बहुत सारे लोग वहां खाना खा रहे हैं, तो आप भी सोचने लगते हैं कि वह रेस्टोरेंट अच्छा होगा और आप भी वहां खाना चाहते। इसमें हम कुछ टाइम के लिए दूसरों के ब्रेन की मेंटालिटी अपने अंदर ले लेते हैं।